डिलीट फेसबुक प्रोफाइल या फिर डिलीट फेसबुक अकाउंट। बट हम हमारे फेसबुक प्रोफाइल को या फिर अकाउंट को डिलीट करना क्यों चाहते हैं? देखिए, रीज़न बहुत सारे हो सकते हैं। आपके अकाउंट के साथ स्कैम हो रहे हैं, अकाउंट हैक, या फिर आपने एक फेसबुक अकाउंट बनाया था, अभी उस अकाउंट पर बिल्कुल भी काम नहीं कर रहे हो, अभी आप उस फेसबुक अकाउंट को डिलीट करना चाहते हो। बट डिलीट करे तो करे कैसे, क्योंकि फेसबुक अकाउंट डिलीट करना इतना आसान नहीं है। बहुत सारे प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सही तरीके से फॉलो करना पड़ता है, तभी आप एक फेसबुक अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हो। प्रोसेस बहुत ही लंबा है, लेकिन इतना भी कठिन नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। सो ओपन फेसबुक, मतलब अपने फेसबुक प्रोफाइल को ओपन कीजिए, थ्री लाइन पर क्लिक कीजिए, नीचे आ जाइए, click settings and privacy, click settings, click account centre, scroll down कीजिए, क्लिक पर्सनल डिटेल्स, आपके mail ID, date of birth, बहुत सारे चीज यहाँ पर शो हो जाएंगे। सबसे नीचे जो अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, यहाँ पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, मेमोरियलाइजेशन या फिर डीएक्टिवेशन और डिलीशन। हमें करना है फेसबुक प्रोफाइल को, फेसबुक अकाउंट को डिलीट, तो हम सेकंड ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। So click deactivation and deletion, आपके प्रोफाइल शो हो जाएंगे। क्लिक now, यहाँ पर आपको फिर से दो ऑप्शन मिलेंगे, deactivate account and delete account permanently. हम अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो हम सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अभी यहाँ पर आपको रीजन सिलेक्ट करना है, किस रीजन से आप अपने फेसबुक प्रोफाइल को या फिर अकाउंट को डिलीट करना चाहते हो। I spend too much time on Facebook, बहुत टाइम मैंने फेसबुक पर बिता ली। I have a privacy concern, I don't feel safe on Facebook, my account was hack, बहुत सारे रीजन है, मैं एक चूज कर लेता हूँ, I have a privacy concern. आप किसी भी एक चूज कर सकते हो आपके मुताबिक और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको फिर से बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, lock your profile, control your information, we value your feedback, इसे आप छोड़ दीजिए, आप फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। तो कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएंगे, परमानेंटली डिलीट अकाउंट। और यहाँ पर देखिए deactivate, save post in your archive, download your Facebook information, transfer a copy your information, बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। आप यहाँ से अपने फेसबुक अकाउंट के कुछ इंफॉर्मेशन डाउनलोड करना चाहते हो तो कर सकते हो। आप अपने फेसबुक अकाउंट के कुछ इंफॉर्मेशन को कॉपी करके शेयर करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो। आप कुछ इंफॉर्मेशन सेव करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो। यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि बिफोर you delete, delete करने से पहले आप ये सारे चीज को एक बार पूरी तरीके से रीड कर लीजिए। तो हमें यहाँ पर कुछ नहीं करना है, हमें परमानेंटली अकाउंट को डिलीट करना है। और जिन लोगों को यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है मेरे तरह, वो लोग कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए।
तो देखिए, कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपको आपके फेसबुक प्रोफाइल के पासवर्ड पूछा जाएगा। ये आपको सही सही डालना है। यहीं पर सारे लोग आके रुक जाते हैं क्योंकि उन्हें अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड याद नहीं रहता। जब आप फेसबुक अकाउंट क्रिएट किए थे, अपने फेसबुक प्रोफाइल को क्रिएट किए थे, एक पासवर्ड डाले थे, उस पासवर्ड को यहाँ पर री एंट्री करना है। तो चलिए हम यहाँ पर री एंट्री कर देते हैं। करने के बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। तो फाइनली आपके सामने वो पेज ओपन हो जाएंगे जिसके लिए आप इतने सारे स्टेप को फॉलो करते हुए यहाँ पर आए हो। कॉन्फर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन, आप डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए। उससे पहले आप इस पेज को ध्यान से एक बार रीड कर लेना क्योंकि यहाँ पर फेसबुक की तरफ से बहुत सारे इंफॉर्मेशन आपको दिया गया है। रीड करने के बाद आप डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए। सो 30 डेज के बाद आपके फेसबुक अकाउंट और हमारा भी ये फेसबुक अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएंगे। ये था Facebook account delete करने का फुल प्रोसेस। फिर से फेसबुक प्रोफाइल पर क्लिक करते हैं। देखिए वो अकाउंट, वो फेसबुक प्रोफाइल दोबारा ओपन नहीं हो रहा। चलिए अभी इसे बंद करते हैं। आप एक बार परमानेंटली अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट करने के बाद उस अकाउंट को 30 डेज तक लॉगिन नहीं करना है। तो 30 डेज के बाद आपके वो फेसबुक अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगी। बट अगर आप उसी बीच फिर से उस अकाउंट को दोबारा लॉगिन करना चाहते हो, एक्टिव करना चाहते हो, तो आप उसी फेसबुक अकाउंट को फिर से एक्टिव कर सकते हो वहां पर लॉगिन होते हुए। क्लियर? आज के लिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। और भी कुछ सवाल है तो आप पूछ सकते हो कमेंट करके। ओके, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।